आप सबका फिर से एक बार स्वागत है Chef Shakera में। आज हम बनाने जा रहे हैं Bohra style mutton pattice या मटन कटलेट। इसमें अंदर kheema की स्टफिंग होती है और बाहर आलू होता है। ये देखिए, मैं आपको काट के बता देती हूँ। बाहर से क्रिस्प और अंदर से मटन की फिलिंग वाला। ये देखिए, तो इसमें आलू बाहर रहता है और मटन की फिलिंग अंदर रहती है। तो आइए बनाना सीखते हैं ये सुपर टेस्टी मटन पैटिस। इसके आउटर लेयर के लिए सबसे पहले हमने आलू बॉईल करके रख लिए हैं। तो आलू उबाल के रख लिए, ये देखिए। तो आलू इस तरीके से उबालने हैं कि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और सॉगी ना हो, थोड़े से हार्ड हो लेकिन पूरी तरह से पके हुए हो। देखिए, अब हम मटन फिलिंग के लिए हमने मटन को पहले उबाल लिया है और फिर उसका kheema निकाल लिया है। kheema निकालते वक्त हरी मिर्ची भी इसमें डाल के kheema निकाल लेते हैं ताकि kheema अच्छे से निकल जाए। तो मेरे इस उबले हुए मटन kheema में मिर्ची ऑलरेडी है। अब मैं एक पैन में दो टीस्पून तेल गरम कर लूँगी। उसमें डालूँगी फाइनली चॉप बारीक कटा अदरक और लहसुन। ये फ्रेश बारीक काट के अदरक और लहसुन लेना है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आता है। आप चाहे तो अदरक और लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं। अब इसे अच्छे से फ्राई करना है पहले। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो एक मीडियम साइज़ प्याज था जिसे मैंने बारीक काट लिया है, ये भी इसमें डाल के इसे भून लेंगे जब तक कि प्याज अच्छे से लाइट ब्राउन ना हो जाए। देखिए प्याज भी अच्छे से पक चुके हैं। अब अब हम इसमें मसाले डाल लेंगे। तो यहाँ मैंने आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर डाला है। तो half teaspoon red chilli powder और वन फोर टीस्पून टर्मरिक यानी हल्दी पाउडर। अब मैं इसमें डालूंगी एक से दो टीस्पून ज़ीरा पाउडर यानी क्यूमिन सीड्स और एक टीस्पून गरम मसाला। तो होल मसाले थे, आखे मसाले, जिसे मैंने भून के डाल लिया है पीस के। अब मैं नमक डाल लूँगी स्वाद अनुसार और अब इन सबको अच्छे से मिक्स करके इसमें मटन का kheema डाल दूँगी जो हमने पहले से प्रिपेयर करके रखा है। अब मटन kheema को इन सब मसालों के साथ अच्छे से भून लेना है, बीच-बीच में इसे चलाते रहना है। अब मैं इसमें डालूंगी हरा धनिया या कोरिएंडर लीव्स। तो हरे धनिया की पत्ती डाल ली मैंने, कोथमीर। इसे भी हम अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर पका लेते हैं। अब हमारी स्टफिंग रेडी है बनके।
देखिए, तो सभी मसालों के साथ अच्छे से कीमे को भून लिया है और स्टफिंग कम्प्लीटली रेडी है। अब मैंने आलू ले लिए अपने जो बॉईल करके रखे हैं। अब मैं इन आलू को अच्छे से मैश कर दूंगी। आप देखेंगे कि मुझे मैश करने में ज़्यादा ताकत लग रही है क्योंकि ये आलू बहुत मशी नहीं है, बहुत नरम नहीं है। अगर आलू बहुत नरम रहेंगे तो आपका पैटिस अच्छे से नहीं बनेगा। जब तक आलू मैश हो रहे हैं मैं अपने किचन की कोट्स आपको बता देती हूँ, जिससे Chef Shakera को काम करने में बहुत मज़ा आता है। अब आलू अच्छे से मैश हो चुके हैं, ये देखिए। अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। तो स्वाद अनुसार आपको नमक डाल देना है, सॉल्ट, काली मिर्च का पाउडर यानी ब्लैक पेपर पाउडर, तो ये भी लगभग हाफ टी स्पून तक काली मिर्च का पाउडर ले लिया है मैंने। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो उबले हुए आलू को मैश करके मैंने इसमें डाला नमक और काली मिर्च और इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसका डो बना के इस तरीके से रख देना है। ये देखिए, इसे मसल के इसे रख दिया है अच्छे से। अब यहाँ मैंने दो अंडे ले लिए हैं। अंडों को फेंट के उसमें डाला है नमक, लाल मिर्च का पाउडर और इसे अच्छे से फेंट लिया है। साथ ही इसमें डाला है मैंने एक टीस्पून दूध। दूध डालने से जब आप इसे फ्राई करेंगे तो उसमें झाग नहीं होगा तेल में। अब हाथों पे ऐसे तेल लगा लिया है और पोटैटो के मिक्सचर को लेके, आलू के मिक्सचर को लेके इस तरीके से दबाते जाना है। तो एक पैटिस बनाने के लिए हमें ऐसी दो लेयर लगेगी, तो एक बड़ी लेयर और एक थोड़ी छोटी लेयर उसके ऊपर लगाने के लिए। ये दूसरी लेयर भी हम हाथों के बीच में ऐसे दबा के रेडी रख कर लेते हैं। अब हम अपनी बड़ी लेयर लेंगे और उसमें भरेंगे स्टफिंग। तो kheema स्टफिंग इस तरीके से इसके बीच में भर लेना है। तो ऐसे हमें स्टफिंग रख देनी है उसके ऊपर। और अब फिर से छोटी वाली लेयर को लेके ऊपर इस तरीके से दबाते हुए सभी तरफ से सभी किनारों को अच्छे से सील कर लेना है, अच्छे से दबा लेना है और फिर से शेप दे देना है उसे। देखिए बहुत आसानी से हो जाता है क्योंकि आलू है और पूरी तरह से मैश्ड आलू है तो वह अच्छे से दब जाता है। आप अपने दोनों हाथों के बीच में उसे अच्छे से शेप दे दीजिए। याद रहे कहीं पे भी गैप नहीं छोड़ने हैं। एक और बना के बता देती हूँ आपको। हाथों में तेल लगा के इस तरीके से एक लेयर बना ली, उसमें kheema रख दिया और दूसरी लेयर ऊपर से हम ढक देंगे।
देखिए दूसरी लेयर अब इस पर ढक दी है। अब सभी तरफ से उसको सील कर देंगे, आलू को ऊपर और नीचे से दबा के, और अच्छे से एक शेप दे देंगे। अच्छे से राउंड शेप दे दीजिए आप। ये देखिए बहुत आसानी से हो जाता है। तो यहाँ मैंने सभी बना के रख लिए हैं। अब मैं इसकी कोटिंग आपको बता देती हूँ। देखिए हमने जो अंडा फेंट के रखा था उसमें इसे डुबोना है। अब यहाँ मैंने लिए हैं ब्रेड क्रम्स, तो ब्रेड को सुखा के उसके क्रम्स बना लिए हैं, इसे पीस लिया है। तो अंडे में डुबोने के बाद ब्रेड क्रम्स लगा के इसे रख देना है। इसी तरीके से सभी पैटीज़ को दो कोटिंग दे देनी है, पहले अंडे के मिक्सचर में और फिर ब्रेड क्रम्स के मिक्सचर में। तो इसी तरह मैंने सभी रेडी करके रख लिए हैं। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो ऑयल गरम कर लिया है और मीडियम फ्लेम पे अब हम इसे डीप फ्राई कर लेंगे। तो बाहर अंडे और ब्रेड क्रम्स की कोटिंग होने से वो क्रंची हो जाता है और अंदर से ये काफ़ी सॉफ्ट रहता है। तो इसे हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक हम मीडियम आंच पे ही फ्राई करेंगे। अगर ये पूरी तरह से तेल में नहीं डूबा है तो इस तरीके से तेल इसके ऊपर डालते हुए इसे फ्राई कर लेना है। एक बार इसे पलट लेंगे और दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कितना परफेक्ट कलर आया है। तो हम दूसरी तरफ से भी इसे फ्राई कर लेंगे। ये मैंने आपको एक फ्राई करके बताया है। इसी तरीके से आप सभी पैटीज़ को फ्राई कर लीजिए। याद रहे कि अगर आप कढ़ाई में एक साथ बहुत सारे पैटीज़ डाल देंगे तो वो सब तेल सोख लेते हैं और बहुत ही ऑयली रह जाते हैं। यहाँ मेरी कढ़ाई बहुत छोटी है और पैटीज़ बहुत बड़े हैं तो मैंने कम पैटीज़ फ्राई किए हैं। अगर आपकी बड़ी कढ़ाई है तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन ओवर क्राउडिंग नहीं करनी है। देखिए मैं काट के आपको बता देती हूँ, बाहर से कितना अच्छा क्रंच का आवाज़ आ रहा है और अंदर से ये बहुत सॉफ्ट होते हैं।
ये देखिए कितने सुंदर है, ऊपर आलू की मसालेदार फिलिंग, अंदर कीमे का मसाला। तो आप भी ये पैटिस ज़रूर ट्राई कीजिए बोहरा स्टाइल में। और अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। नीचे कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर लिखकर बताइए कि आपको कैसी लगी। और मेरे चैनल Chef Shakera को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी नई-नई रेसिपीज़ मिलती रहे। मेरे चैनल Chef Shakera को इंस्टाग्राम पे फॉलो करना ना भूलें। इंस्टाग्राम पे भी सेम नाम से है Chef Shakera. और फेसबुक पेज को भी ज़रूर फॉलो करें जहां मैं अलग-अलग और यूनिक bohri recipes डालती रहती हूँ। bohri recipes के अलावा भी हमारे चैनल पे बहुत सारी यूनिक रेसिपीज़ होती जो आप किसी भी और चैनल पर नहीं देख पाएंगे। शुक्रिया, धन्यवाद, thank you.